आदाब, मैं हूं मुमताज़ आलम रिजवी। बात करूंगा मैं कांग्रेस के लीडर रुकन राज्यसभा इमरान प्रतापगढ़ी की। जी हां, इमरान प्रतापगढ़ी ने एक ट्वीट किया है और वो ट्वीट हिन्दू महासभा को लेकर के है। जी हां, हिन्दू महासभा जिसने रामनवमी के मौके पर मुसलमानों को फंसाने के लिए या फिर पूरे उत्तर प्रदेश में दंगा कराने के लिए जो साजिश की थी, उसका जिस तरीके से पर्दाफाश हुआ है वो वाकई बहुत ही शर्मनाक है। जी हां, बहुत ही शर्मनाक है जो जिसका पर्दाफाश किया है। और इमरान प्रतापगढ़ी ने कहा है कि दरअसल ये साजिश थी, बड़ी साजिश ये थी कि गायों को काटा गया और ये काटने वाले कोई मुस्लिम नहीं थे बल्कि हिन्दू महासभा के लोग थे, जिनके नाम भी अब सामने आ गए हैं। जी हां, इनके नाम सामने आ गए, इनको गिरफ्तार भी कर लिया गया है, अखबारात में खबरें भी छप गई हैं, लेकिन हर तरफ खामोशी है। और इसी सवाल को उठा रहे हैं इमरान प्रतापगढ़ी। उन्होंने कहा कि आखिर ये जो हमारा नेशनल मीडिया है, ये जो हमारा गोदी मीडिया है, ये इसको क्यों नहीं दिखा रहा है कि दंगा कराने के लिए हिन्दू महासभा ने कितनी बड़ी साजिश की थी। आगरा का पूरा मामला है। जी हां, आगरा का मामला है और आगरा में इतनी बड़ी साजिश के पूरे ट्रक में जो हाथी वाला होता है क्या है, उसमें जो है पूरा भर के गायों को काटा गया और काटने के बाद इसको जाहिर है कि इसके पीछे की साजिश क्या थी, यही रही होगी कि हिंदू मुसलमान का दंगा हो जाए या फिर मुसलमानों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। लेकिन इसकी, इसका, लेकिन इसका वहां पर्दाफाश कर दिया गया, उसको बेनकाब कर दिया गया और बेनकाब पुलिस ने किया है, ये बहुत बड़ी बात है। और उन लोगों को गिरफ्तार कर लिया है कि जो इस साजिश में शामिल थे। बहरहाल तो अब इमरान प्रतापगढ़ी ने ये सवाल उठाया है कि जब इतनी बड़ी साजिश का पर्दाफाश हुआ, जब इसमें हिन्दू महासभा के लोग सामने आए और उनकी साजिश बेनकाब हुई, तो मीडिया खामोश क्यों है? क्या मीडिया को इस सच्चाई को सामने नहीं लाना चाहिए? ये कहना है इमरान प्रतापगढ़ी का। और इसमें जो लोग शामिल थे, क्या उनके चेहरों को लोगों के सामने नहीं दिखाना चाहिए? क्योंकि आए दिन हम देखते ये हैं कि गौ रक्षा के नाम पर किस तरीके से मॉब लिंचिंग की जाती है। जी हां, धर्म के नाम पर, गौ माता के नाम पर, भगवान श्री राम के नाम पर, लेकिन इसके पीछे की जो साजिश है वो जब बेनकाब होती है तो कोई दिखाता नहीं है, कोई उसको चलाता नहीं है। इसी तरीके का आपको याद होगा कि दिल्ली में भी एक मामला सामने आया था और उसमें भी इसी तरीके से शरपसंद बेनकाब हुए थे। वहां भी बजरंग दल के लोग जो है वो बेनकाब हो गए थे और उसके बाद तीन पुलिस वालों को सस्पेंड कर दिया गया था, क्योंकि पुलिस वालों ने ही उन लोगों को बुला करके और इस पूरे मामले को बढ़ाया था और झूठा इल्जाम लगाया था एक मुस्लिम पर। तो बहरहाल ये एक बड़ी बात इमरान प्रतापगढ़ी ने कही है। अब सवाल यह है कि खामोशी क्यों है? क्या इस मामले को सबके सामने पेश नहीं करना चाहिए ताकि जो नफरत है वो कम हो जाए और जो साजिश कर रहे हैं मुल्क के खिलाफ, जो साजिश कर रहे हैं हिंदुओं के खिलाफ अगर देखा जाए, क्योंकि उनके अंदर नफरत पैदा कर रहे हैं, आग पैदा कर रहे हैं। ये आग क्यों पैदा की जा रही है? क्यों मुसलमानों के खिलाफ इतनी नफरत भड़काई जा रही है? क्या इसका ताल्लुक चुनाव से है या फिर इसके पीछे कोई बाहरी ताकत है? मुझे तो ऐसा लग रहा है कि मुल्क को तोड़ने के लिए कोई बाहरी ताकत है जो इनको सपोर्ट कर रही है और आगरा पुलिस उसको सलूट करने का दिल कर रहा है कि उसने इन सबको बेनकाब कर दिया। और इसी तरीके की कुछ तस्वीर जो है छत्तीसगढ़ से भी आई है। जी हां, छत्तीसगढ़ में भी यही है कि वहां पर भी इसी तरीके से शरपसंदों ने मजहब का चोला पहनकर, हिंदू धर्म का चोला पहनकर और वहां पे गायों को काटा गया और ये इसके, इसका मतलब यही था कि मुसलमानों पर इल्जाम लगाया जाए। लेकिन सवाल यह है कि इनके खिलाफ ये कार्रवाई क्यों नहीं होती। और अब इस पे प्रकाश राज ने भी एक ट्वीट किया है। प्रकाश राज ने ट्वीट करते हुए, जो कि बहुत बड़े अदाकार हैं साउथ के, और उन्होंने लिखा है कि दरअसल ये जो हिंदू हैं ये भारत के हिंदू नहीं हैं, ये हिंदू भारत के नहीं हैं बल्कि भाजपा के हिंदू हैं जो ऐसा कर रहे हैं कि अपनी गौ माता को ही वो काट रहे हैं ताकि हिंदू मुसलमान में झगड़ा कराया जा सके और कुछ मुसलमानों को इस मामले में फंसाया जा सके और मुल्क का माहौल को, मुल्क के माहौल को खराब किया जा सके। तो ये प्रकाश राज का इल्जाम है। तो बहरहाल सवाल ये है कि क्या इतना इंसान गिर सकता है? क्या सियासत में इतना हो सकता है कि इंसान जिसकी पूजा कर रहा है उसी का कत्ल कर देगा? क्या उसी को काटेगा और इल्जाम लगाएगा कि मुसलमानों ने ये किया है? ये बहुत ही शर्मनाक है और सवाल इमरान प्रतापगढ़ी का बहुत जायज है कि आखिर इस पूरे मामले को क्यों नहीं दिखाया जा रहा है, क्यों नहीं स्टोरी बनाई जा रही है, क्यों इसको लोगों में नहीं बताया जा रहा है कि ये जो गौ माता के कटने की खबर है दरअसल इसमें कोई मुसलमान नहीं। अब हालांकि एक खबर ये भी आ रही है कि जिन चार हिंदुओं के नाम शामिल थे उसमें महासभा के, अब उसमें कहीं एक मुस्लिम का भी नाम जोड़ने की कोशिश की जा रही। हो सकता है कि ये कोई प्रेशर हो ऊपर से।
क्योंकि प्रेशर में ही अक्सर पुलिस जो है वो गलत काम कर जाती है, उसके ऊपर सियासी दबाव होता है, वो अच्छा काम तो करना चाहती है। इसीलिए मैं कहता हूं कि पुलिस कभी खराब नहीं होती है, नहीं, पुलिस कभी खराब नहीं होती है, बल्कि पुलिस का जो लोग इस्तेमाल करते हैं, सरकारी मशीनरी का जो इस्तेमाल करते हैं, वो सही नहीं होते, उनकी नीयत सही नहीं होती, वो पुलिस पे इस कदर से दबाव बना देते हैं, वरना आप जानते हैं क्या होता है, सस्पेंड कर दिया जाएगा, ट्रांसफर कर दिया, कुछ भी किया जा सकता है। ऐसे में पुलिस प्रेशर में आती है और फिर वो जो चाहती है कि ऐसा ना हो वो भी वो करती है। यहां पे जो आगरा की पुलिस ने वो बड़ा काम किया है कि महासभा के उन लोगों को बेनकाब कर दिया कि जिन्होंने कोई बड़ी साजिश रची थी। लेकिन अब उसमें एक नाम जो है इमरान मुस्लिम का भी आ रहा है, ऐसा कहा जा रहा है, ऐसा कुछ ट्वीट सामने आ रहा है। बहरहाल जो भी है, लेकिन अब ये लोग समझने लगे हैं कि हिंदुस्तान के खिलाफ कोई बड़ी साजिश हो रही। मैं कतई ये नहीं मानूंगा कि मुसलमानों के खिलाफ है, नहीं, हिंदुस्तान के खिलाफ बड़ी साजिश है और इसको रोकना हम सबकी जिम्मेदारी है। बहुत बहुत शुक्रिया।